बीए फाइनल ईयर में सिक्स सेम में आपका सिलेबस है, प्ले है आपका the Merchant of Venice written by William Shakespeare. यह सोलहवीं शताब्दी में लिखा गया एक प्ले है। सोलहवीं शताब्दी में बच्चों आपका 1501 से लेके पंद्रह सौ निन्यानवे तक जो साल काउंट होंगे अपने, वो सोलहवीं शताब्दी में होंगे। और ये पंद्रह सौ पचानवे के बाद लिखा गया था और उसके बाद ये पब्लिश हुआ था, यानी पंद्रह सौ निन्यानवे से पहले तक की बात है। यह प्ले विलियम शेक्सपियर ने एक मर्चेंट के बारे में लिखा है, एक ऐसा मर्चेंट मतलब व्यापारी। वेनिस एक शहर है इटली का। जब हम वेनिस सिटी की बात करते हैं, अगर हम गूगल पे सर्च करें और उसकी इमेज में जाके देखें तो हमें इस तरीके की इमेज दिखेंगी। इस तरीके का शहर हमें दिखेगा जिसमें गलियों में आपको पानी दिखेगा, नाव दिखेंगी, यानी वहाँ इसको वेनिस सिटी को सिटी ऑफ कैनल्स यानी नहरों का शहर कहा जाता है। छोटी बड़ी कई नहरें निकलती हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि इसका ज्योग्राफिकल कंडीशन कुछ ऐसी है कि गलियों में पानी है इसके। आपने सर्च किया होगा, कोई भी स्टोरी पता करने से पहले, कोई भी स्टोरी स्टार्ट करने से पहले हम वहाँ के बारे में उसका लिटरल मीनिंग यानी शाब्दिक अर्थ हम पता करते हैं। तो वेनिस सिटी के बारे में हमने पता किया कि यह एक द्वीप पर बसा हुआ एक ऐसा शहर है। अब आपने सर्च करना है अपनी तरफ से कब यह शहर बसा था और उसका कंडीशन ऐसा क्यों है, तो हम पता करेंगे कि हिस्टोरिकल और ज्योग्राफिकल इसका बैकग्राउंड वेनिस सिटी के बारे में कुछ ऐसा था कि इसे टापुओं का शहर कहा जाता है, पहले भी कहा जाता था। और जितने भी व्यापारी थे यहाँ पे ही सभी के नाव ठहरती थी, यहाँ से सामान को एक्सपोर्ट किया जाता था, इंपोर्ट किया जाता था, यानी सामान का आयात निर्यात इस एरिया का वेनिस सिटी के द्वारा होता था। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार की इमेज हमें गूगल पे मिलती हैं। अब ये हमारी कहानी है एक ऐसे इंसान के बारे में, the merchant of Venice, यानी व्यापारी वेनिस शहर का। वैसे तो बहुत सारे व्यापारी हो सकते हैं, लेकिन कोई एक फेमस होगा। तो बच्चों कहानी की शुरुआत होती है एंटोनियो से, जो कि वेनिस शहर का व्यापारी है और वह ख्यालों में खोया हुआ है कि उसके आ, उसके विचारों में क्या चल रहा होगा उसको कोई इमेजिन नहीं कर सकता। उसके आसपास कुछ दोस्त हैं इसके, वो सोचते हैं कि ये ख्यालों में क्यों खोया हुआ है, क्या इसे इसे चिंता किस बात की है, कोई कुछ मजाक करता है, कोई कुछ मजाक करता है। उतनी देर में उसका एक और दोस्त आ जाता है, तो सभी कहते हैं कि भैया निकलो यहाँ से, अब इनका कोई अच्छा इन, इनका बेस्ट फ्रेंड आ गया है एंटोनियो का, अब हमारे यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है। और जो नया कैरेक्टर एंटर करता है वो बसानिया होता है। आ, कहानी में बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं, हम पहले कहानी का बैकग्राउंड समझेंगे, कहानी को धीरे धीरे आगे कैसे बढ़ते हैं ये समझेंगे। उसमें जो मेन कैरेक्टर्स जुड़े हुए हैं पहले उनकी आ, उनकी जो उनका रोल है, उनके नाम है वो समझेंगे। उसके बाद हम जब दोबारा और तीसरी चौथी बार हम समरी कर रहे होंगे तब हम माइनर कैरेक्टर्स की बात करेंगे। फिलहाल हम मेजर कैरेक्टर्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो जी एंटोनियो क्या है, अब the Merchant of Venice है, उसका दोस्त बसानियो आ गया है और एंटोनियो किस चिंता में डूबा हुआ है इसके बारे में बातें चल रही थी। अब बसानियो आता है और एंटोनियो बोलता भाई कैसे आना हुआ, तो बसानियो कहता है कि मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत है और कुछ पैसे अगर मुझे उधार मिल जाते तो मुझे किसी दूसरे शहर में जाना है, वहाँ पर किसी राजा की लड़की का स्वयंवर चला हुआ था और मैं उस स्वयंवर में हिस्सा लेना चाहता हूँ और अपनी किस्मत को आजमाना चाहता हूँ, हो सकता है मेरा चांस ऐसा लगे कि मैं वो स्वयंवर जीत जाऊँ। तो एंटोनियो कहता है कि मेरे पास पैसे नहीं हैं, सभी पैसे मेरे नाव पे लगे हुए हैं और मेरी सभी नाव पानी में गई हुई है, यानी फ़िलहाल मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि तुम्हें दूसरे शहर जाने के लिए पैसे मैं दे सकूँ। तो ये कहता है कि कोई तो होगा जो तुम्हारे नाम पे आ, पैसा आ, मुझे दे दे। बोले ठीक है, एक कैरेक्टर के पास जाते हैं जिसका नाम है शाइलॉक। तो शाइलॉक एक ज्यू, जे ई डब्ल्यू, एक धर्म है, यहूदी ईसाई, ये अपने वेस्टर्न में आपके धर्म मिलते हैं। तो यहूदी यानी ज्यू समुदाय से एक शाइलॉक नाम का आपका आ, हम कह सकते हैं जैसे अपने यहाँ पे आड़ती होते हैं ना, जो पैसे उधार पे देते हैं, तो मनी लेंडर यानी पैसे को उधार पे देने वाले उसके पास जाते हैं। इनके सोशल कंडीशन कैसी थी उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो जी इसके पास पैसे मांगते हैं और उससे थोड़ा अभद्र व्यवहार करते हैं और पैसे मांगने आए हैं उसके बावजूद इसके साथ गाली गलौज से बात करते हुए एंटोनियो कहता है कि मुझे तुमसे पैसे उधार लेने हैं। अब शाइलॉक कहता है कि तुमने सारी सारी उम्र मेरी इंसल्ट की है और तुम अभी भी पैसे उधार मांगते हुए भी मुझसे ऐसे इस तरीके से बात कर रहे हो। बोले उसके बाद भी यह अच्छे से व्यवहार नहीं करता, क्यों नहीं करता उसके बारे में हम जिक्र करेंगे।
उसके बाद शाइलॉक पैसे देने के लिए तो तैयार हो जाता है, लेकिन कहता है कि तुम लोगों को एक बॉन्ड भरना पड़ेगा, उसके बाद ही पैसे देने के लिए मैं राजी हूँगा। बोले ठीक है, भर ले, क्या बॉन्ड भरना तूने? तो बोला कि मैं एक दिन रख देता हूँ, उस दिन उस तारीख तक अगर तुम मुझे पैसे वापस नहीं करते हो तो तुम्हारे आ, सीने में, तुम्हारे दिल के करीब से कुछ पौंड मैं आ, मीट निकाल लूँगा। कहने का मतलब अगर देसी भाषा में बात करें तेरे कालजा में तो कुछ कालजा काट लूँगा तेरा, सीधी बात है। तो ये कहता है ठीक है, इसमें क्या बड़ी बात है, इतने दिन तक मेरी बोट आ जाएंगी तब तेरे पैसे वापस कर दूंगा। तो उसके बाद भी उन्होंने सीरियस नहीं लिया और बॉन्ड भर दिया। अब शाइलॉक से पैसे लेके बसानियो निकल जाता है दूसरे देश की तरफ जहाँ इसने जाना है, और एंटोनियो अपने काम में बिजी हो जाता है। अब आगे कहानी बढ़ती है कि बसानियो कहाँ गया था और उसने उसका स्टोरी में क्या रोल है। बसानियो जाता है पोर्शिया के देश में। पोर्शिया एक राजा की लड़की है, पड़ोसी देश के राजा की लड़की है, जिसके फादर ने यानी किंग ने अपनी बेटी के नाम वसीयत रखी थी और तीन बक्से उसने रखे थे और उन तीन बक्सों में से किसी एक बक्से में पोर्शिया की तस्वीर है और जो भी आसपास से आने वाले नौजवान या जो भी राजा हैं, जो भी सही बक्से का चुनाव करेगा जिसमें पोर्शिया की तस्वीर है, उसके साथ पोर्शिया की शादी होगी, विवाह होगा और जितना भी पोर्शिया का उसकी संपत्ति थी, उसकी वेल्थ थी, उसका किंगडम था, वो उस राजा के नाम हो जाएगा। और एक ही बक्से में पोर्शिया की तस्वीर है, बाकी दो में कुछ और है, यानी वो सही बक्से नहीं है। अब एक है सोने का, एक है चांदी का और एक है टीन लीड की धातु, जैसे अपना टीन की चादर होती है ना, बाहर कोई बरामदा बनाए या फिर कहीं भी छत पे रखते हैं, अब वो वाली धातु, यानी सस्ती सी कोई भी कॉमन सी धातु की बात है। अब बसानियो अपनी किस्मत आजमाने आया है, उसके जैसे बहुत सारे दूसरे दूसरे राजा भी आए हैं, अलग-अलग देश से आने वाले जितने भी राजा हैं उनकी अलग-अलग टाइप की क्वालिटीज़ हैं। पोर्शिया और उसकी फ्रेंड बैठ के बातें करती हैं कि कौन देश से कौन आया है और मुझ पोर्शिया कहते हैं कि मुझे उनके बारे में थोड़ा डिटेल में बताओ, तो वो सब के बारे में डिटेल में बताती है। उसके बाद पोर्शिया बसानियो को देखती है और कहती है कि इस नौजवान के बारे में मुझे थोड़ा डिटेल में बताओ। वो कहती है कि ये भी पास के देश से ही आया है और पोर्शिया को बसानियो इस सीन में अच्छा लगता है और वो चाहती है कि बसानियो ही सही बक्से का चुनाव करे। उसके बाद अलग-अलग देश से जो लोग आए हैं वो उनको एक रूम में लेके जाया जाता है और कहा जाता है कि आपको आपने कास्केट का यानी बक्से का चुनाव करना है और कंडीशन ये है कि आपने जो भी बक्से का चुनाव किया अगर वो सही है तो ठीक है, अगर आपने सही बक्सा नहीं चुना तो आप दूसरे राजा को या दूसरे किसी इंसान को इस बारे में जिक्र नहीं करेंगे, आपको चुपचाप यहाँ से आपने निकल जाना है। फिर आपने डिटेल में पढ़ना है कि किस देश से आने वाले राजा ने कौन से बक्से का चुनाव किया। उसके बाद नंबर आता है बसानियों का और पोर्शिया कहती है कि मेरी इच्छा तो ये है कि मैं तुम्हें अभी बता दूं कि मेरी तस्वीर कौन से कास्केट में है, लेकिन मैं अपने लेट फादर के प्रति यानी स्वर्गवासी पिता के प्रति वफादार हूँ, इसलिए मैं तुम्हें अब मैं तुम्हारे लिए अपनी जो मेरी कमिटमेंट है अपने फादर के प्रति वो मैं नहीं तोड़ूंगी। उसके बाद बसानियो कुछ ध्यान से सोचता है और सोचने के बाद वो सही बक्से का चुनाव करता है। उसमें पोर्शिया की तस्वीर निकलती है और हर बक्से में आ, कुछ डिटेल में लिखा हुआ था। जिस पोर्शिया जिस बक्से में पोर्शिया की तस्वीर थी उसमें पोर्शिया के फ़ोटो के साथ कुछ डिटेल में लिखा था। उस पर था कि तुमने सही बक्से का चुनाव किया है <clears throat> और अब से पोर्शिया और उसका किंगडम तुम्हारा है। उसके बाद कहानी आगे बढ़ती है। बसानियो की शादी हुई ही थी कि उसको संदेश मिलता है एंटोनियो का और एंटोनियो ने कहा कि तुम्हें जल्दी मेरे पास आना होगा। पोर्शिया कहती है आ, इसको बसानियो को कि तुम अभी अभी तो हमारी शादी है, तुम्हें अभी नहीं जाना चाहिए। फिर कह लेकिन कहती है कि तुम्हारा दोस्त तुम्हें बुला रहा है जिसकी वजह से तुम यहाँ तक आ पाए। बसानियो ने उसको बताया कि उसी दोस्त ने मुझे यहाँ तक आने के लिए हेल्प की थी। तब पोर्शिया बसानियो को कहती है तो कि तुम्हें अपने दोस्त को उसकी उसका जो कॉल आया है, उसके जो बुलावा है उसको उसकी हेल्प करनी चाहिए। एंटोनियो ने बुलावा भिजवाया कि जो मेरे नाव थे वो सभी नाव पानी में डूब गई हैं और मैं सही समय पर शाइलॉक से जो पैसे उधार लिए थे वो पैसे मैं जमा नहीं कर पाया। इस वजह से दिन रात मुझे यही डर सताता कि कभी भी शाइलॉक मेरी जान ले सकता है, तुम जल्दी से आओ और मुझे बचाओ। इसके बाद बसानियो पोर्शिया को वहीं छोड़कर पोर्शिया उसे दस गुना धन देती है, उस दस गुना ज़्यादा वेल्थ देती है कि ये पैसा लेके जाओ और जाके अपने दोस्त की हेल्प करो। उसके बाद बसानियो वहाँ से निकल जाता है और पोर्शिया भी अपनी फ्रेंड के साथ वकील का वेश धारण करके बसानियो से पहले पहुंच जाती है वेनिस सिटी, जहां पर एंटोनियो की जान खतरे में है और शाइलॉक ने जो बॉन्ड भरवाया था उसके हिसाब से अब शाइलॉक ने एंटोनियो के कलेजे से मांस निकालना है, यानी इनडायरेक्टली उसको मारना है। आपका एक क्वेश्चन यहाँ से भी बनेगा कि किस राजा ने कौन सा बक्सा चुना और कौन से देश के राजा ने गोल्ड वाला बक्सा खोला, कौन से देश के राजा ने टीन वाला और कौन से देश के राजा ने सिल्वर यानी चांदी वाला बक्सा खोला और हर बक्से में क्या निकलता है। इस बड़े क्वेश्चन को हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी हम समरी के साथ आगे बढ़ते हैं।
यहाँ अब कोर्ट लगता है और कोर्ट में जो ड्यूक ऑफ वेनिस है यानी राजा, वो बैठते हैं। शाइलॉक है और पोर्शिया जो वकील के बेस में वो है, एंटोनियो है, एंटोनियो के साथ बसानियो है और शाइलॉक एंटोनियो को किसी भी कीमत पर मार देना चाहता है, अपने साथ हुए अपमान का बदला लेना चाहता है। अब पोर्शिया वकील के बेस में आती है और शाइलॉक को कहती है कि यहाँ क्या चल रहा है, तुम क्यों इसके, इसकी जान के पीछे पड़े हो। तब शाइलॉक बताता है कि इसने मेरे पैसे टाइम पर नहीं भरे और इसने बॉन्ड भरा था कि अगर सही समय पे पैसे ना दे तो मैं इसकी जान ले सकता हूँ। कहने का मतलब इसके कलेजे से मांस का टुकड़ा निकाल सकता हूँ और इसने इस बात की सहमति दी थी। अब जो हमारे ड्यूक ऑफ वेनिस हैं वो बड़े दयालु हैं, वो कहते हैं कि भाई माफ़ कर दो, कोई बात नहीं, तुम्हें माफ़ कर देना चाहिए। अब पोर्शिया कहती है तुम, आ, तुम इसके बदले दो गुना पैसे लो, तुम इसके बदले चार गुना पैसे लो, तुम इसके बदले दस गुना पैसे भी ले सकते हो, उसकी जान को बख्श दो। लेकिन शाइलॉक कहता है कि नहीं, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे तो जो लिखा है बॉन्ड में वही चाहिए और उसी कंडीशन को फुलफिल करना है। पोर्शिया ने आ, दस गुना पैसे देकर बसानियो को वहाँ से रवाना किया और कहा कि तुम्हें अपने दोस्त की जान बचानी चाहिए। उसके बाद बसानियो वेनिस के लिए निकल जाता है। अब पोर्शिया अपनी फ्रेंड के साथ वकील का वेश बनाकर निकल जाती है वेनिस सिटी के लिए और बसानियो से पहले पहुँच जाती है जहाँ पे कोर्ट लगा है और कोर्ट में शाइलॉक एंटोनियो को किसी भी हाल में मार देना चाहता है, अपने साथ हुए अपमान का बदला लेना चाहता है और उसके कलेजे से मीट का टुकड़ा निकालना चाहता है। कहने का मतलब उसे इनडायरेक्टली उसकी डेथ वो शाइलॉक चाहता है। अब पोर्शिया आती है और कहती है कि तुम्हें इस इंसान को माफ़ी अगर तुम देना चाहो तो तुम माफ़ कर सकते हो, लेकिन शाइलॉक कहता है कि नहीं, जो बॉन्ड में लिखा था मुझे तो वही चाहिए, यानी इसके कलेजे से मीट का टुकड़ा ही चाहिए। अब <coughs> सॉरी, अब कहते हैं, पोर्शिया कहते हैं कि तुम दो गुना पैसे लो, चार गुना पैसे लो, तुम दस गुना पैसे भी ले लो, लेकिन इसकी जान बख्श दो। लेकिन शाइलॉक किसी भी बात से एग्री करने से मना कर देता है और कहता है कि बॉन्ड में जो लिखा है मुझे उसके अलावा कुछ नहीं चाहिए, उसके किसी और बात के लिए मैं जिम्मेदार नहीं होऊंगा। अब पोर्शिया कहते हैं कि मुझे तुम्हारा बॉन्ड दिखाओ, तो बॉन्ड देखती है और ध्यान से पढ़ती है और देखती है कि उसमें बिल्कुल एग्जैक्टली यही लिखा था और नीचे साइन जहाँ होते हैं वहाँ पे एग्रीमेंट था एंटोनियो का कि अगर इस डेट तक मैं पैसे वापस ना करूं तो इतना पौंड मीट का टुकड़ा मेरे कलेजे से शाइलॉक निकाल सकता है। अब पोर्शिया कहती है कि तुम चाहो तो लास्ट वार्निंग है, तुम ज़्यादा पैसे लेके इसको माफ़ कर सकते हो, लेकिन शाइलॉक मना कर देता है। अब पोर्शिया कहती है कि ठीक है, जैसा तुम चाहो अपना करो, जैसा तुमने करना है, निकालो मीट का टुकड़ा। तो एंटोनियो कहता है कि तुम कैसे वकील हो, तुम मेरी जान बचाने के बजाय मेरी जान पर बनी है बात और तुम मेरी जान लेने के लिए तुले उसके साथ। तो कहते हैं पोर्शिया कि नहीं, हम तो कुछ नहीं कर सकते, अब तुम्हारी जान तो जाएगी। अब जैसे ही शाइलॉक चाकू लेकर एंटोनियो के आगे बढ़ता है, पोर्शिया कहती है कि एक मिनट रुको, जरा ठहरो, तुमने क्या लिखा है कि इतने पौंड मीट का टुकड़ा? बोले बिल्कुल सही बात है। तो बोले तुम सिर्फ मीट का टुकड़ा निकाल सकते हो, एक भी बूंद खून की नहीं निकलनी चाहिए। अगर मेरे मुवक्किल की मौत होती है खून बहने से तो तुम्हारे ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर यानी इरादतन हत्या का केस लगेगा और तुम्हें सज़ा मिलेगी। अब शाइलॉक को समझ में आ गई बात कि बाजी पलट गई है। शाइलॉक कहता है कि मुझे चलो दस गुना पैसे दे दो। बोले नहीं, तुमने तो कहा था जो लिखा मुझे वही चाहिए, उसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए। अब शाइलॉक कहता है कि ठीक है, मुझे चार गुना पैसे दे दो, मुझे डबल पैसे दे दो, मुझे सिर्फ उतने ही पैसे दे दो जितने मेरे थे, मुझे डबल भी नहीं चाहिए। फिर सभी कहते हैं कि नहीं, तुमने तो कहा था जो लिखा वही चाहिए तुम्हें, उसके अलावा कुछ और नहीं चाहिए। तो बोला कहता है मुझे पैसे ही नहीं चाहिए, मुझे जाने दो, मुझे कुछ नहीं चाहिए अब। लेकिन ये शाइलॉक अपनी ही चाल में फंस चुका था और जैसे ही शाइलॉक जाने लगता है उसको पकड़ के पेश किया जाता है और उसे सज़ा दी जाती है। अटेम्प्ट टू मर्डर का उस पर केस चलता है और उसकी सारी संपत्ति जब्त कर ली जाती है और जितनी भी संपत्ति थी उसको सारे पैसे एंटोनियो उसमें आपका विक्टिम था, अब विक्टिम को सारे पैसे मिल जाते हैं, आधे पैसे विक्टिम को और आधे पैसे आपके ड्यूक ऑफ वेनिस के अकाउंट में चले जाते हैं। इस तरीके से हैप्पी एंडिंग की ओर जब कहानी बढ़ रही होती है तो एक और गुड न्यूज़ आती है कि जितने भी ये जो जहाज़ थे वो डूबे नहीं थे, वो एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी, अफवाह थी या गलत खबर थी जो पहुंच गई थी कि एंटोनियो के जहाज़ डूब गए। एक भी जहाज़ डूबा नहीं था। पहले खबर आई थी कि एंटोनियो के सभी जहाज़ डूब गए, वो पैसा नहीं लौटा सकता, इसलिए शाइलॉक उसकी उसकी जान लेना चाहता था। लेकिन अब खबर आती है कि सभी जहाज़ सही सलामत वापस आ गए हैं। इन बिटवीन दो तीन इवेंट होते हैं, जैसे जब एंटोनियो बसानियो के पास एक संदेश भिजवाता है कि मेरी शाइलॉक मेरी जान लेना चाहता है, तो जैसे ही शाइलॉक वहाँ से निकलता, उसकी अभी अभी शादी हुई थी, जैसे ही शाइलॉक वहाँ से वो सॉरी बसानियो वहाँ से निकलता है। जैसे ही बसानियो वहाँ से निकलता है, पोर्शिया बसानियो को एक रिंग देती है, अंगूठी देती है और कहती है कि तुम इसे अपने पास रखना और जब भी तुमने इस अंगूठी को खुद से अलग किया तो मैं मान लूँगी तुमने मुझे खुद से अलग कर दिया। और जब पोर्शिया वकील के वेश में जाती है, एंटोनियो की जान बचा लेती है, तो बसानियो से कुछ मांगने की आ, पूछते कि मुझे, मैंने तुम्हारे दोस्त की जान बचाई, क्या बदले में मुझे कुछ मिलेगा? तो बसानियो कहता है कि ये लो, जितना भी दस गुना पैसा मैं इसको शैलोक को देने के लिए लाया था तुम इसको ले सकते हो। वकील समझ के बात करता है। तो पोर्शिया कहते हैं कि नहीं, मुझे पैसे नहीं चाहिए। उसके हाथ में अंगूठी देखती है और कहती है कि ये रिंग मुझे बहुत अच्छी लगी, क्या तुम मुझे ये रिंग दे सकते हो? अब बसानियो को याद आता है कि पोर्शिया ने कहा था कि ये रिंग तुमने खुद से अलग नहीं करनी। वो आनाकानी करने की कोशिश करता है, लेकिन तभी एंटोनियो कहता है कि तुम क्या ये अंगूठी तुम्हारे दोस्त की जान से बढ़कर है, जिस वकील ने तुम्हारे दोस्त की जान बचाई, क्या तुम इसे इसे एक अंगूठी नहीं दे सकते? स्थिति कुछ ऐसी थी कि वो बसानियो मना नहीं कर पाया और पोर्शिया ने वकील के वेश में उसे अंगूठी ली और जैसे ही वो अपना वहाँ से अलग होते हैं, अपने अपने घर जाते हैं, तो पोर्शिया अपने अपने पोर, अपने वाले वेश में आती है और पोर्शिया बनकर जब बसानियो के पास जाते हैं और कहते हैं कि अंगूठी कहाँ, तुम्हारे पास अंगूठी तो है ही नहीं। ध्यान जब उस करते उसके हाथ में अंगूठी नहीं है, तो बसानियो कुछ कह नहीं पाता, तो पोर्शिया उसे इमोशनली you know blackmail जैसा कुछ मजाक जैसे कहते हैं ना, मजे लेने वाली बात है, तो कहते हैं कि तुमने ये क्या किया, तुमने अंगूठी खुद से अलग कर दी, तुम मैंने तुमसे कहा था कि तुमने अंगूठी खुद से अलग नहीं करनी, ये वो। तब जैसे स्थिति गंभीर होने लगती है, पोर्शिया बताती है कि मैं ही वकील, वो ना अंगूठी निकाल के दिखा देती है, वो बोले तुम्हारे पास कहाँ से आई है, फिर वो बताती है कि वकील मैं ही थी। तो इस प्रकार एंड में खबर आती है कि एंटोनियो के सभी जहाज सही सलामत वापस आ गए हैं और इस प्रकार हैप्पी एंडिंग इसकी हो जाती है। बच्चों, जब भी किसी प्ले की हैप्पी एंडिंग होती है उसे कॉमेडी कहा जाता है लिटरेचर की लैंग्वेज में। अब जहाँ पे ट्रेजेडी होती है, यानी कोई दुख की सिचुएशन है, कोई ऐसी आ, ऐसी घटना हो जाती है जो सही ना लगे, आ, उसे हम ट्रेजिक ट्रेजेडी कहते हैं। अब यह आपका प्ले एस, इसमें ट्रेजेडी भी थी, जैसे एंटोनियो का शाइलॉक के साथ जो उसका इक्वेशन सही नहीं थी और लास्ट में अच्छी एक हैप्पी एंडिंग हो जाती है, तो इस प्रकार के प्ले को ट्रेजिक कॉमेडी कहा जाता है, यानी उसमें ट्रेजेडी भी है और कॉमेडी का भी कुछ इवेंट पाए जाते हैं। ट्रेजिक कॉमिक आपका ये प्ले है और इसमें जितने भी आपके क्वेश्चन बनेंगे वो हम बाद की वीडियो में डिस्कस करते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके पेपर में, कैसे समरी आएगी, कैसे करेक्टर स्केच आएगा, कैसे थ्री कास्केट का अलग से क्वेश्चन बन सकता है और उसके अलावा भी कैसे ऐसे टाइप क्वेश्चन को आपने अटेम्प्ट करना है, शॉर्ट क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है, ये सब डिस्कशन हम बाद की वीडियो में करेंगे। और अभी हमने बहुत सारे करेक्टर्स के नाम को डिस्कस नहीं किया, सिर्फ एंटोनियो था आपका, बेसेनियो था, शाइलॉक था, पोर्सिया था, चार ही कैरेक्टर की हमने बात की है। बाकी कैरेक्टर्स की भी इन्वॉल्वमेंट है और उनके आ, उनकी इम्पोर्टेंस क्या है कहानी में और कैसे कहानी आगे बढ़ती है और क्या कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और उन कैरेक्टर्स के नाम क्या हैं, ये सब हम बाद की वीडियो में जानेंगे और धीरे धीरे करके सभी कैरेक्टर्स के नाम एंड ऑल, इसके लिए आप लगातार जुड़े रहें। उसके बाद भी किसी स्टूडेंट का कोई डाउट बनता है तो आप कमेंट कर सकते हैं और आपकी समस्या पर काम किया जाएगा।